ब्रेक के वावाब का स्वागत है ओल ही माचल पी डबली डी आई पी एच एंड कॉंट्रेक्चिल बर्कर यूनिन का परदेश तरी चुनाप का बिलासपुर में आयोजन किया गया जिसमें परदेश वर से यूनिन के सदस्य ने भाग लिया सबसे पहले यूनिन की बैटक का आयोजन किया गया जिसमें राज्यस्तर पर विबिन समस्याओं बह मुद्धों पर चर्चा की गई तो संग की आठ जन्बरी को रास्ट रिप्यापी हर्टाल को लेकर और 22 दिसम्बर को बद्धी में आयोजित कारेकार्णी की बैटक की रूप रेखा पर चर्चा की गई ओल हिमाचल पीड़ डी आईपेच एंड कंट्रक्चुल वरकर यूनिन का परदेश तरिये चुनाव बिलासपुर में आयोजित किया गया जिसमें परदेश भर से यूनिन के सद़ से ने भाग लिया सबसे पहले यूनिन की बैटक आयो जिन किया गया जिसमें राजजिस्तर पर विभिन परकार की समस्याओं और मुद्धों पर चर्चा की गई तो संग ही आठ जनवरी को रास्तिवयापी हर्ताल को लेकर 22 दिसंबर को बद्दी में आयोजित कारेकारनी की बैटक में रूप रेखा पर चर्चा करने पर भी सहमती जताए गई बिलासपुर में आयोजित यूनिन के चुनावों के दोरान सीता राम सेनी को सर्वसमती से यूनिन का परदेश अध्यक्ष चुना गया इस बात की जानकारी देते हुए इंटक के परदेश अध्यक्ष बाबा हरदीप ने जहां यूनिन का परधान बनने पर सीता राम सैनी को बदाई दी तो साथ की आठ जनवरी को आयोजित राश्टी व्यापी हर्ताल और 22 दिसंबर को बद्दी में आयोजित होने वाली परदेश कारेकारनी की बैटक के नेता विपक्ष मुकेश अगनी होतरी इस कारेकरम में विशेश अथिती के रुपे मौजूद रहेंगे उन्होंने बताया कि बैटक के दोरान सरकारी वा निजिक शेतर के लोगों के समस्याओं को लेकर डिमांड चैर्टर बनाने और मुक्यमंत्री जहराम ठाकुर को पत्र सौंपने की बाद भी की गई सबी लोगों ने ये तैय किया हमारे राष्टे नितित्र ने ये तैय किया कि आने वाले आठ जैनुरी 2020 को एक बड़ी हर्ताल देश में जो है वो की जाये इस मोधी सरकार की जन विरोधी मजदूर विरोधी करमचारी विरोधी नीतियों को को जो है के विरोध में ये हर्ताल की जा रही है आज आप देख रहे हैं कि लगातार डिस इन्वेश्मेंट जो है लगातार पब्लिक सेक्टर को बेचने का प्रयाज जो है वो इस मोधी सरकार के द्वारा किया जा रहा है इसी के तहर हमारे राचिस्तरिये कारेकार्णी की बैठक जो 101 भी बैठक है वो बद्दी में होने जा रही है जिसमें डॉक्टर जी संजीवा रेडी जी जो हमारे राश्टे अर्धेक्षा है जो पूरो में सांसर पूरो में मंत्री जो है वो रहे हैं और वो मुखे तिती के रूप में शिरकत करेंगे उसके इलावा कॉंग दिवाग के मंत्री रहे हैं और द्योग के मंत्री रहे हैं वो भी मुखे तिती के रूप में बैठक में हिस्सा लेंगे और आने वाले 8 जनुवरी की हरताल के लिए रेडी साब का मारवदर्शन जो है वो किया जाएगा इसके इलावा उस बैठक में हिमाचल पर्देश से स समस्याओं को लेकर एक डिमांड चाटर जो हम लोग त्यार करें उस पर चर्चा की जाएगी और जल जो है प्रदेश के मुक्या मुक्यमंत्री जो है जैराम ठाकुर जी को हम लोग मिलेंगे और अपना मांग पतर जो है उनके समक्ष जो है वो पेश करेंगे